तो दोस्तों पिछली वीडियो में हमने जो है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग सीख लिया था कि इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की जो है कैसे कैलकुलेशन की जाती है, ठीक है। आज की वीडियो में हम जो है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल सीखेंगे कि इन कैपिटल की इंटरेस्ट की कैसे जो है कैलकुलेशन की जाती है। अगर आपने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग सीख लिया है तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपके लिए कुछ भी नहीं है, ठीक है। ये वही ट्रेडिशनल तरीके से भी हम निकाल सकते हैं, फिर भी ये मैं आपको जो है थोड़ी सी समझा देता हूँ। तो अगर आपको इस कंटेंट में इंटरेस्ट है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ उसको शेयर करें। तो चलिए आइए बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ठीक है। Interest on capital, interest on capital आप आराम से निकाल सकते हो क्योंकि इसमें वही जो ट्रेडिशनल तरीका हम करते थे, amount into rate by hundred, अगर कोई महीना होगा तो मंथ बाय ट्वेल्व करते थे, अगर कोई दिन होते थे तो डेज बाय थ्री सिक्सटी फाइव हम करते। वैसे तो ये क्वेश्चन आया नहीं था बट ऐसे मेथड होता था, उसी मेथड से निकाल सकते हैं। क्योंकि क्या होता है, ड्राइंग की अगर मैं बात करूँ तो ड्राइंग्स में हमें अलग मेथड इसलिए हमें लगाने पड़ते हैं क्योंकि ड्राइंग्स जो है हर महीने, हर दिन, हर चार महीने में, हर छः महीने में निकाली जाती थी, इसीलिए हम इसको जो है कैलकुलेट नहीं कर पाते थे पीरियड टू पीरियड। इसीलिए हमने जो है शॉर्टकट तरीका अपनाया, Product Method, हमें शॉर्टकट मेथड गिना हमने दिया। बट कैपिटल के साथ ऐसा नहीं है, कैपिटल एक एक दिन में कैपिटल को इन्वेस्ट नहीं किया जाता बिजनेस के अंदर, या तो वो चार महीने में इन्वेस्ट की जाएगी या मंथली भी बहुत ज़्यादा हो गया। मैं मंथली की अगर मैं बात करूँ तो वो भी बहुत ज़्यादा हो गया, तीन महीने बाद कर दिया, फिर छः महीने बाद कर दिया। तो इसके अंदर जो है हम जो है वो निकालते थे, ट्रेडिशनल मेथड लगा के भी जो है हम कैपिटल निकाल सकते हैं। और अगर कैपिटल की मैं बात करूँ, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के अंदर सिर्फ एक मेथड जो है पिछला पिछली वीडियो का काम आ जाएगा, वो है Product Method. शॉर्टकट मेथड इसमें काम नहीं आएगा क्योंकि हर शॉर्टकट मेथड के अंदर अमाउंट भी सेम होना चाहिए और क्या होना चाहिए, इंटरवल भी सेम होना चाहिए टाइम का। <clears throat> अगर तीन महीने हैं तो तीन तीन महीने में होना चाहिए वो, या तो कैपिटल में, ऐसा नहीं हो सकता। कैपिटल एक ही अमाउंट के तीन तीन महीने में हम इन्वेस्ट नहीं कर सकते, इसलिए वो मेथड तो इसमें काम करेगा ही नहीं। हाँ, Product Method इसमें जो है काम कर जाए, उससे हम इंटरेस्ट निकाल सकते हैं। और ट्रेडिशनल मेथड से भी हम जो है इसको इंटरेस्ट निकाल सकते हैं। अगर मैं आपकी बुक की बात करूं तो <clears throat> मैं एक बार देख लेता हूं, आपकी बुक में जो है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपको पेज नंबर two zero two one zero पे गिवन है, ठीक है। टू हंड्रेड टेन पे आपको जो है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल गिवन है और इसमें हम जो है सीधा सीधा हम इंटरेस्ट निकाल सकते हैं। यहाँ पे Illustration-2 का मैं यूज़ कर रहा हूँ आपको समझाने के लिए, ठीक है। Illustration-2 से हम जो है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकाल लेते हैं। क्वेश्चन का ओवरव्यू देख लेते हैं एक बार। सबसे पहले लिखा है Shilpa and Sanju are the partner with the capital of one lakh, one lakh और वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। यहाँ पे दो, दो पार्टनर है, एक है शिल्पा, एक है संजू। दोनों की कैपिटल यहाँ पे बताई गई है। शिल्पा की जो कैपिटल है वो वन लाख रुपीस है और संजू की कैपिटल जो है वो वन लाख सिक्सटी रुपीज़ है। ठीक है, दोनों की कैपिटल हमें दे रखी है ऑन जनवरी फर्स्ट 2013। ये कब है? जनवरी फर्स्ट 2013 को उन्होंने जो है शुरू किया था, ये कैपिटल लगाई थी। फिर बात करें, Shilpa introduce additional capital thirty thousand on July two thousand, July first को। जुलाई फर्स्ट को क्या हुआ 2013 को शिल्पा ने, शिल्पा ये रही, शिल्पा ने एक और कैपिटल इंट्रोड्यूस की थर्टी थाउजेंड की, थर्टी थाउजेंड की एक और एडिशनल कैपिटल उसने इंट्रोड्यूस कर दी और लगाई उसने capital. And another twenty thousand October first को, और अक्टूबर फर्स्ट को उसने क्या किया, अक्टूबर थर्टी फर्स्ट 2013 को उसने और लगाई कैपिटल बीस हज़ार रुपये की। भैया इसको ज़्यादा प्रॉफिट चाहिए था, इस तीस की और लगाई, बीस की और लगा दी, फिर भी डेढ़ लाख हुई, उसने एक बार में एक लाख साठ हज़ार लगा दी थी। कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, हमें क्या करना है, कैलकुलेट करना है आईओसी, यानी कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैलकुलेट करना है। भैया कर देंगे। और रेट इन्होंने दे रखा है नाइन परसेंट पर एनम के हिसाब से हमें जो है कैलकुलेट करना है। और इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इतनी ज़्यादा ट्रांजैक्शन नहीं है कि हम ट्रेडिशनल तरीके से इंटरेस्ट नहीं निकालेंगे, अलग-अलग करके हम निकाल सकते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँ, यहाँ पे आंसर कर देता हूँ मैं, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालना बहुत आसान है। और अगर मैं बात करूँ सबसे पहले ट्रेडिशनल मेथड जो हम जैसे निकालते आए थे, शुरू से ही हम जो है किसी का ब्याज कैलकुलेट करते आए थे, और जिसका फार्मूला अगर मैं बात करूँ वही होता था, अमाउंट होता था, उसको इंटू कर देते थे रेट से, डिवाइड बाय हंड्रेड, ज़्यादातर मंथ होते थे तो इंटू मंथ कर देते थे और डिवाइड बाय ट्वेल्व कर देते थे, यही करते थे। यहाँ पे सबसे पहले हम शिल्पा की बात करते हैं। शिल्पा, शिल्पा की एक कैपिटल जो थी वो जनवरी फर्स्ट 2013 को स्टार्ट हुई थी, दिसंबर थर्टी फर्स्ट को लास्ट कैलकुलेशन होती है, तो 12 महीने एक लाख पे तो जो है 12 महीने का लगेगा, ठीक है। और इसका देखें तो one lakh into twelve, sorry rate हमारा जो है नाइन बाय हंड्रेड है, तो टोटल नाइन बाय हंड्रेड ही लगेगा, यही लगेगा नाइन बाय हंड्रेड। फिर उसकी दूसरी कैपिटल तीस हज़ार रुपये की थी जो कि जुलाई फर्स्ट को लगाई गई, तो जुलाई फर्स्ट जुलाई का महीना पूरा होगा, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, छः महीने का होगा। तो यहाँ पे जो इसका तीस हज़ार रुपये है उसका जो है छः महीने का लगेगा, at the rate six month का लगेगा। तो यहाँ वन लाख की, सॉरी थर्टी थाउजेंड की जो कैलकुलेशन की जाएगी वो नाइन परसेंट के रेट से छः महीने की लगाई जाएगी, ठीक है जी। फिर उसने बीस हज़ार की कैपिटल अक्टूबर थर्टी फर्स्ट को लगाई, तो मतलब अक्टूबर थर्टी फर्स्ट, अक्टूबर का महीना गया, अक्टूबर नवंबर, नवंबर दिसंबर, दो महीने का लगाया जाएगा, ठीक है जी। हाँ, दो महीने का लगाया जाएगा। यहाँ पे अगर देखें तो बीस हज़ार की कैलकुलेशन दो महीने से हो गई और यहाँ बीस हज़ार into nine by hundred into two by twelve हो जाएगी। और जो भी शिल्पा का टोटल इंटरेस्ट निकलेगा वो हमारा, जो भी टोटल हमारा जो है ब्याज निकलेगा वो शिल्पा की कैपिटल का इंटरेस्ट होगा। और यहाँ अगर कैलकुलेट करके देखें हम वन लाख का नाइन परसेंट, वन लाख का नाइन परसेंट होगा नाइन थाउजेंड रुपीज़, ठीक है जी। और थर्टी थाउजेंड का नाइन परसेंट छः महीने के लिए थर्टीन फिफ्टी होगा, one thousand three hundred fifty rupees. और ट्वेंटी थाउजेंड का नाइन परसेंट दो महीने का तीन सौ रुपये हुआ, और तीन सौ में हम प्लस करें thirteen fifty plus nine thousand तो टेन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी हमारा जो है आंसर निकल के आ जाएगा। मतलब टोटल इंटरेस्ट का कैपिटल कितना निकला, दस हज़ार छः सौ पचास रुपये। बिल्कुल आसान था, क्योंकि ज़्यादा टाइम इसलिए नहीं लगा क्योंकि ट्रांजैक्शन कम थी। अगर मान लीजिए यही शिल्पा क्या करती, महीने महीने में कैपिटल को इंट्रोड्यूस कर देती, महीने महीने में कैपिटल लगाती, तो भैया बहुत लंबा पड़ जाता ये। अभी भी देखो थोड़ा ज़्यादा लंबा हो गया ट्रेडिशनल मेथड से। फिर हम कौन सा मेथड यूज़ करते, Product Method यूज़ करते, जो हमने पिछली वीडियो में सीखा था, ठीक है। अभी यहाँ पे भी मैं आपको बताऊंगा। अब हम निकाल लेते हैं संजू की कैपिटल। भैया संजू ने तो एक ही बार में लगा दिए एक लाख साठ हज़ार रुपये, वो होगी जनवरी फर्स्ट को, उसके बाद उसने लगाई नहीं। तो संजू की कैपिटल क्या होगी, एक लाख साठ हज़ार रुपये इंटू नाइन बाय हंड्रेड निकालेंगे। संजू की कैपिटल का इंटरेस्ट निकल के आ जाएगा one lakh sixty thousand into nine by hundred, fourteen thousand four hundred जो है टोटल इंटरेस्ट निकल के आ गया। क्यों? क्योंकि इसके महीने भी ज़्यादा थे और अमाउंट भी ज़्यादा था, इसके अमाउंट भी कम थे और महीने भी थोड़े कम हो गए थे, क्योंकि यहाँ पे छः महीने का लगा, यहाँ पे दो महीने का, यहाँ पे नौ महीने का, और सॉरी यहाँ पे बारह महीने का, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे कम आया इसका अमाउंट और यहाँ पे संजू का ज़्यादा आया। ट्रेडिशनल मेथड से हम ये ऐसे निकालते थे। अब इसको एक और मेथड से भी निकाल लेते हैं, Product Method से, जो कि हमने पिछली वीडियो में सीखा था।
Product Method से। सबसे पहले निकालते हैं संजू का। संजू ने जो है एक कैपिटल लगाई जनवरी फर्स्ट को, दूसरी कैपिटल लगाई जुलाई फर्स्ट को और तीसरी कैपिटल लगाई अक्टूबर थर्टी फर्स्ट को। ठीक है, देखो यहाँ पे इंटरवल कम हो गया ना, इंटरवल नहीं हो रहा तो इसलिए शॉर्टकट मेथड काम नहीं करेगा। और अमाउंट की अगर बात करें तो जुलाई फर्स्ट को उसने लगाया एक लाख रुपए, और सॉरी जनवरी फर्स्ट को, और जुलाई फर्स्ट को उसने लगाया थर्टी थाउजेंड और अक्टूबर थर्टी फर्स्ट को उसने लगाया ट्वेंटी थाउजेंड। ठीक है, अब गिनते हैं हम पीरियड, क्योंकि हमें प्रोडक्ट निकालना होता है। यहाँ उसका अमाउंट हुआ बारह महीने का, देखो यहाँ उसका जो है महीने हुए छः महीने का, यहाँ हुए दो महीने के। ठीक है, अब इसको हम वो करेंगे प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई कर देंगे, एक लाख को बारह से गुना करें तो बारह लाख रुपए। यहाँ थर्टी थाउजेंड को अगर सिक्स से डिवाइड करें इंटू करें तो वन लाख एटी थाउजेंड आता है, और ट्वेंटी थाउजेंड टू से करें तो फोर्टी थाउजेंड आएगा। ठीक है, अब यहाँ पे हुआ thirteen lakh eighty thousand, fourteen lakh twenty thousand हो गया टोटल अमाउंट। ठीक है, ये हमारा निकल के आ गया क्या, टोटल प्रोडक्ट। अब फॉर्मूले में आएगा, फॉर्मूला क्या है, total product into rate by hundred into one by twelve. ये फॉर्मूले में आपको लगाना है, आपका जो है इंटरेस्ट वही आएगा जो यहाँ पे आया था ट्रेडिशनल मेथड से, शॉर्टकट तरीके से। और अगर मैं बात करूँ इस फॉर्मूला आया कहाँ से, वो पिछली वीडियो में मैंने समझा रखा है, बहुत ही अच्छी तरीके से, तरीके से जो है मैंने एक्सप्लेन कर रखा है, आप जाके देख सकते हैं। टोटल प्रोडक्ट हमारा निकला fourteen lakh twenty thousand, rate हमारा नाइन परसेंट और इंटू वन बाई ट्वेल्व कर देंगे। ठीक है, और अगर यहाँ पे मैं करूँ fourteen lakh twenty thousand into nine by hundred into one by twelve करूँ तो टेन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी हमारा अमाउंट निकल के आ जाएगा, जो कि यहाँ पे ट्रेडिशनल मेथड से भी यही निकला था, आप देख सकते हैं यहाँ पे भी प्रोडक्ट मेथड से यही निकला। और संजू की बात करें तो संजू ने तो जो है लगाया ही बारह महीने का है, तो प्रोडक्ट मेथड वही रहेगा। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे इसकी, सॉरी ये संजू नहीं थी, ये हमारी शिल्पा की कैपिटल थी। संजू की यहाँ पे मैं बात करूँ, संजू ने लगाए एक लाख साठ हज़ार, ये हो गया उसका अमाउंट। ठीक है, कब लगाया था, जनवरी फर्स्ट को लगाया था। ठीक है, ये होगा उसका अमाउंट। और पीरियड अगर गिने तो जनवरी फर्स्ट को ही लगाया था, ब्याज दिसंबर थर्टी फर्स्ट तक लगाया जाएगा तो बारह महीने को लगाया जाएगा। एक ही बार किया है, एक ही ट्रांजैक्शन है। अब इसका प्रोडक्ट निकालो, तो ये हो जाएंगे, अगर वन लाख सिक्सटी थाउजेंड को ट्वेल्व से हम इंटू कर दें तो नाइनटीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड आ जाएंगे। ये हमारा टोटल प्रोडक्ट निकल के आएगा। और इसी को इसी फार्मूले में लगाएं तो ये हो जाएगा nineteen lakh twenty thousand into nine by hundred into one by twelve हो जाएगा। और अगर इसी को ही करें nine by hundred into one by twelve करें तो फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड अमाउंट आ जाएगा। और ये वही अमाउंट है जो हमने ट्रेडिशनल तरीके से निकाला है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आपको जो है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकाला जाता है। इसमें शॉर्टकट मेथड काम नहीं करता, ऑलरेडी आपने मेथड सीख लिए हैं, बस आपको जो है ट्रेडिशनल मेथड जो हम शुरू से करते आ रहे हैं उसी से भी निकाल सकते हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादा ट्रांजैक्शन होती नहीं है। महीने महीने में तो कोई कैपिटल लगाएगा नहीं पार्टनर, इसीलिए यार ट्रेडिशनल मेथड भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो Product Method मैंने आपको बता दिया, पिछली वीडियो में मैंने बताया था, उसका यूज़ करके आप जो है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकाल सकते हैं। इसको नोट कर लीजिए आप। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। उम्मीद है आप जो है अच्छे से समझ गए होंगे कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे निकाला जाता है, और ये भी हमें जो है कहाँ क्या होता है, ये फर्म जो है पार्टनर्स को ब्याज देता है तो इससे पार्टनर्स की इनकम बढ़ती है और इसे पार्टनर कैपिटल अकाउंट में भी ट्रांसफ़र किया जाता है। और जब हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं प्रॉफिट को पीएनएल डिस्ट्रीब्यूशन अकाउंट में, profit and loss distribution account में, तो उसमें भी जो है इसको ट्रांजेक्शन किया जाता है, सॉरी इसमें भी जो है इसको ऐड किया जाता है। अगली वीडियो में हम जो है पीएनएल अप्रोप्रिएशन भी सीखेंगे कि किस टाइप से जो है वो बनाया जाता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए। चलते हैं हम भी, हैव अ नाइस डे।